चलो जी, हम पढ़ते हैं गंगा नदी के बारे में। गंगा नदी की महत्वपूर्ण वो जानकारी है जिसमें आप चाहकर भी नहीं भूल पाओगे। गंगा नदी की कैसे सहायक नदियां बनती है, कौन से शहर कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है, ये पूरी जानकारी देखिए आप जल्दी से। ये देखो जी, गंगा नदी कहाँ से निकलती है। हम गंगा अफवाह तंत्र की पूरी जानकारी इस छोटे से वीडियो से बड़े शानदार लाजवाब ट्रिक से तैयार कर लेते हैं। देखो ये आपके यहाँ पे कुछ दो पर्वत चोटियां हैं, यहाँ से ये नदी निकलती है, बर्फीली चोटियां दिख रही है ना, गंगा की बर्फीली चोटियां हैं, बर्फ सफेद, जैसे एंजिलन एंजेलिना जोली है ना, जो कि बड़ी सफेद है, व्हाइट है, उस प्रकार से ये व्हाइट चोटियां हिमालय की। यहाँ से दो नदियां निकलती, एक का नाम है भागीरथी, क्या नाम है? भागीरथी, और दूसरी का नाम क्या? अलकनंदा है, दूसरी का नाम है अलकनंदा। ये दोनों जहां पे मिल जाती है, मिलना तो एक दिन पड़ता ही है, जहां मिलती है उस जगह का नाम है देवप्रयाग, उत्तराखंड राज्य में। देवप्रयाग कौन से राज्य में? उत्तराखंड में। गंगा नदी की लंबाई आप लोग जानते होंगे, गंगा नदी की लंबाई कितनी है? 2525 किलोमीटर है। और ये है भारत की सबसे पवित्र नदी, भारत की पवित्र नदी है भाई, पवित्र नदी है, ध्यान रखना, भारत की पवित्र नदी है। तो पूर्णतः भारत की सबसे लंबी नदी है, पूर्णतः भारत की, पूर्णतः भारत की लंबी नदी है। देखना बड़ी महत्वपूर्ण शॉर्ट ट्रिक्स है आपकी चीज। हाँ, अब देखो गंगा का मामला चंगा है, क्योंकि हमारी सबसे पवित्र नदी का नाम गंगा है। गंगा की एक शाखा भागीरथी, दूसरी अलकनंदा है। भागीरथी के किनारे पे देखो एक बहुत शानदार बांध बना है, जिसका नाम क्या है जी? टिहरी बांध है। क्या नाम है? टिहरी बांध है। जानते होंगे आप टिहरी बांध। टिहरी बांध का अगर यहाँ पे प्रश्न हम ऐड करें तो भारत का सबसे ऊंचा बांध है, भारत का, भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ऊंचा बांध है, ध्यान रखना। कितना? 251 मीटर ऊंचा है। ध्यान दीजिए, हमारे क्या होता है, टीबा होता है, टीबा बहुत ऊंचा होता है, उसी प्रकार से टीबे से मिलता है जो नाम क्या है? टी हरी है। हरि का मतलब प्रभु है, वो भी नाम ऊंचा है। और यहाँ पे क्या है? टी हरी है। टिहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है। जिस प्रकार से भारत की सबसे पवित्र नदी गंगा है, कहते ना गंगा है मामला बड़ा चंगा है। जिस प्रकार से देवी देवता पवित्र होते हैं, उसी प्रकार से गंगा की दोनों शाखाएं भागीरथी और अलकनंदा भी देवी देवताओं से कौन से संगम पे इकट्ठी होती है? देवप्रयाग में इकट्ठी होती है। अब देखो जी, गंगा को हम आगे बढ़ाए ले चलते हैं। गंगा की कौन सा किनारा पढ़ना चाहते हैं? गंगा का ऊपर वाला जो किनारा है ना, वो आपको पता होना चाहिए, बायां किनारा है। बायां किनारे की सहायक नदियों को याद कैसे करें? बायां किनारा याद रखे, बायां किनारे को कैसे याद करना है जी, इसमें आपको एक ही ट्रिक ध्यान रखनी है। पहले तो हो जाता है राम गंगा, गंगा में सबसे पहले राम गंगा, फिर है आपको याद जहां से रखना है गोमती का घाघरा गंडक ने कोसा, गोमती का घाघरा, गोमती का घाघरा गंडक ने कोसा, वाह, गंडक ने कोसा।
गंडक महान है, गंडक महान है, गंडक महान है। ध्यान देना किस प्रकार से करोगे। गंगा की बाएं किनारे की सहायक नदियों में पहली हो जाती है राम गंगा। तो देखो जी नदी का नाम भी क्या बन गया? राम गंगा बन गया। गोमती से कौन सी नदी हो जाती है? गोमती खुद हो जाती है। अब गंगा है तो गंगा में पहले तो गंगा ही कर लो, मतलब गंगा में राम गंगा कर लो। राम गंगा के बाद आपको ट्रिक यहां से तैयार करनी है, गोमती का घाघरा गंडक ने कोसा। गोमती नाम की महिला, गोमती का घाघरा किसने कोस लिया? गंडक ने कोस लिया। तो घाघरा नदी भी है और गंडक नदी भी है, तो गोमती का घाघरा गंडक ने कोसा। कोसा से कौन सी नदी हो जाती है? कोसा से कोसी नदी हो जाती है। और गंडक महान है, महान का मतलब एक लास्ट नदी जो है उसका नाम क्या है जी? महानंदा। गंगा की इधर वाले किनारे की सबसे लास्ट नदी कौन है? महानंदा है। तो इस ट्रिक से आप पूरा तैयार कर लेते गंगा की बाएं किनारे की प्रमुख सहायक नदियां। और कोसी को आप जानते होंगे, कोसी नदी को क्या कहते हैं? बिहार का शोक कहते हैं। किस राज्य का शोक कहते हैं जी? बिहार का शोक कहते हैं। शोक वो होता है जिसमें किसी की जान छीन ले, वो शोक होता है। किसी के बच्चे को नदी कोस ले, अपनी ओर ले जाए बंगाल की खाड़ी में, वो होती है कोसना, शोक होना। तो गंगा की सहायक नदी एक है कोसी, कोसी को क्या कहते हैं? बिहार का शोक कहते हैं। ये तो हो जाती है इसका इधर वाला किनारा। अब देखो अगला किनारा जो है अगर हमें याद करना होगा तो वहां पे भी आपको मजा आ जाएगा कि हाँ जी ये मैटर तो बढ़िया है। तो देखो दूसरा किनारा जो गंगा का है, ये गंगा नदी है। गंगा नदी दो शाखाओं में बढ़ जाती है। ये कौन सा डेल्टा है? सुंदरवन डेल्टा है। सुंदरवन डेल्टा कौन सा डेल्टा है? सुंदरवन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। याद रखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, ध्यान रखें। कहते हैं ये तो विश्व में सबसे सुंदर है, सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरवन है। इसकी दो शाखाएं, ये दोनों शाखाएं गंगा नदी है। ये नदी कौन सी? गंगा नदी है। मन चंगा तो कठौती में गंगा। गंगा नदी दो शाखाओं में कहां से बढ़ जाती है? गंगा नदी दो शाखाओं में कहां से बढ़ जाती है बताओ जल्दी से। ये देखो याद करना, ये है फरक्का नाम की जगह। कहां है? फरक्का नाम की जगह, मालदा जिला पश्चिम बंगाल, मालदा जिला पश्चिम बंगाल। याद रखे, गंगा नदी फरका से फट जावे, गंगा नदी फरका से फट जावे। एक जो होती है नाम है जी पद्मा, और दूसरी कौन सी है? हुगली। ध्यान रखें, एक पद्मा दूसरी हुगली। पद्मा किससे मिलती है? पद्मा ब्रह्मपुत्र से मिलती है। किससे मिलती है? पद्मा ब्रह्मा जी के पुत्र से मिलती है। ध्यान रखना, जिस प्रकार से सानिया मिर्जा भारत से किधर चली गई? पाकिस्तान चली गई, उसी प्रकार से जिस प्रकार से सानिया पाकिस्तान चली गई, उसी प्रकार से पद्मा नाराज होके किधर चली गई? बंगला में चली गई, मतलब बांग्लादेश में चली गई। किस देश में चली गई?
बांग्लादेश में चली गई पद्मा, बांग्लादेश में जाके किससे मिल गई? ब्रह्मा जी के पुत्र से। तो ध्यान रखना, पद्मा बंगला में जाकर किससे मिल गई? पद्मा बंगला में जाकर ब्रह्मा जी के पुत्र से मिल गई। और दोनों मुझे लगता है शादी कर लेते हैं। शादी करने के बाद इनकी एक संतान हो जाती है और संतान होने के बाद इस नदी का नाम क्या हो जाता है? मेघना। बोले अब हमें किसी की जरूरत नहीं है, एक पद्मा खुद है, एक उसका ब्रह्मा जी का पुत्र जो इसका पति हो जाता है, दोनों मिल गए और बोले जी अब किसी की जरूरत नहीं है, दो हम हैं एक हमारी संतान है। अब मेघना नाम क्या हो जाता है? मेघना। हालांकि इससे पहले जब दोनों नदियां मिलती है तो इस नदी का नाम यहाँ पे क्या हो जाता है? जमुना। तो दिख रहा है ना आपको, पद्मा किससे मिली? ब्रह्मा जी के पुत्र से मिली, और दोनों का संयोग से दोनों को हो गया घर में एक मुन्ना, नदी का नाम हो जाता है जमुना। फिर लास्ट में बंगाल की खाड़ी में जब ये नदी गिरती है तब नाम क्या होता है? मेघना। बोले अब किसी की जरूरत नहीं, अब मेघना फुल है बोले हमारे मेंबर, तो ये मेघना हो जाते। अब दूसरी जो इधर दिख रही है हुगली, हुगली के किनारे पे आपको पता होगा एक भारत का बहुत बड़ा शहर है, भारत की पुरानी राजधानी है, नाम क्या है? कोलकाता। आपको ये पता होना चाहिए जी, कोलकाता। कोल एक बार कर ले, कोल दो बार कर ले, तीन बार कर ले, यार इतना तो हम भी मानते, कोल कर ले, एक कर ले, दो कर ले, लेकिन कोलकाता अगर बहुत ज्यादा कोल कर रहे हैं तो आप समझ लाना स्टेटस डाउन है, ये हुगली है, क्योंकि कोलकाता की नदी कौन है? हुगली। कोलकाता कौन सी नदी किनारे? हुगली नदी किनारे। फिर ये देखो एक प्रश्न और यहां से तैयार हो जाता है गंगा नदी में। गंगा नदी का मैदान में प्रवेश द्वार कौन है? पूरी खुराक आपको यहाँ पे मिल रही है। मैदान में गंगा का प्रवेश द्वार, मैदान में गंगा का प्रवेश द्वार, मैदान में गंगा का प्रवेश द्वार, कोई याद नहीं करना। देखो मैदान में गंगा का प्रवेश द्वार और शहर का नाम क्या हो गया? हरिद्वार। मैदान में गंगा का प्रवेश द्वार और शहर का नाम क्या हो गया जी? हरिद्वार। तो इस प्रकार से भी आपका यहाँ पे मैटर तैयार हो जाता है। फिर देखते हैं यमुना नदी, सोन, दामोदर ये किस प्रकार से इसमें मिलती है। देखिए एक और इसका किनारा, जो अगला किनारा है वो इसका होगा दायां किनारा। देखना यही गंगा नदी है, बंगाल की खाड़ी में हमने गिरा दी पद्मा और हुगली के रूप में, बीच में सुंदरवन का डेल्टा बन जाता है। डेल्टा आप जानते हो समुद्र में गिरने से पहले नदी दो या दो से अधिक शाखाओं में जब बट जाए उसे किस नाम से जानते हैं? डेल्टा के नाम से जानते हैं। तो इसका कौन सा किनारा हम यहाँ पे तैयार कर रहे हैं? इसका दायां किनारा। देखो गंगा का कौन सा किनारा जी? गंगा का दायां किनारा याद रखे, गंगा के दायां किनारे को याद करना है। तो इसमें प्रमुख सहायक नदियां कौन सी हो जाती है? प्रमुख सहायक नदी हो जाती है मेरे दोस्तों यमुना। कौन है?
यमुना। ये कहाँ पे मिल जाती है? प्रयागराज में मिल जाती है। कहाँ मिल जाती है भाई? प्रयागराज में मिल जाती है। यमुना की सहायक कौन है? यमुना की सहायक चंबल है। यमुना की सहायक कौन है भाई? यमुना की सहायक ध्यान रखना चंबल है। यमुना की सबसे बड़ी सहायक चंबल है। चंबल की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है? बनास है। कौन है? बनास है। बनास की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है? बेड़च है। कौन है भाई? बनास की सबसे बड़ी सहायक नदी बेड़च है। और बेड़च की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है? ये हो जाता है जी गंभीरी। कौन हो जाता है? गंभीरी। आपने एक नाम देखा होगा गौतम गंभीर। ये गंभीर नहीं है, ये गंभीरी है, क्योंकि गंभीर तो राजस्थान की एक ऊंची है, ऊंची बहने वाली नदी का नाम है गंभीर। राजस्थान के ऊपरी इलाकों में बहती है गंभीर, नीचे बहती है गंभीर। तो आपको पता है पुरुष है गंभीर, गंभीर ऊपर है, महिला नीचे है। महिला कौन है? गंभीरी का आपको नाम नजर आता है, गंभीरी नीचे। गंभीरी का स्टेटस ठीक नहीं है, या आप यूं माने गंभीरी बिगड़ेल है, बिगड़ेल से गंभीरी किस में मिल जाती है? बेड़च में मिल जाती है। जिसका स्टेटस डाउन है, बिगड़ेल है, वो बेड़च है, बेड़च है तो बिगड़ने से उसके जीवन का क्या नाश है, क्योंकि अगली नदी कौन सी? बनास है। नाश किसी का वो कर दे जिसमें बल है, क्योंकि बनास की सहायक नदी मेरे दोस्तों चंबल है। बल उसमें होता है, बल जिसमें बल है उसका ये मुन्ना है, मुन्ना बड़ा चंगा है, क्योंकि यमुना नदी जिसमें मिलती है मेरे दोस्तों नदी का नाम क्या? गंगा है। अरे यमुना नदी जिसमें मिलती है उसका नाम क्या? गंगा। कहते ना मुन्ना बड़ा चंगा है और यमुना की मुख्य नदी गंगा है। इस प्रकार से ये इधर वाला किनारा तैयार हो जाता है। आपको ये भी पता होना चाहिए गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी? देखो यमुना, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी, गंगा की सबसे बड़ी, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन है? यमुना है, ध्यान रखना। और गंगा की ही नहीं, भारत की किसी भी नदी की अगर सबसे बड़ी कोई सहायक नदी है तो वो मेरे दोस्तों यमुना है। और यमुना के किनारे ही तो है आपका शहर कौन सा? दिल्ली। भारत की राजधानी इसके किनारे है। सबसे बड़ी कौन होती राजधानी है? दिल वालों की नगरी दिल्ली है, और जहां दिल से मिली है वहीं उसका मुन्ना है, क्योंकि यमुना नदी के किनारे शहर दिल्ली है। तो यमुना नदी गंगा की भी सहायक है, भारत की सबसे बड़ी अगर कोई किसी की सहायक नदी है वो भी कौन है? यमुना है। इसके अलावा देखो गंगा की प्रमुख सहायक नदियों में इधर से एक नदी जाती है जिसका नाम क्या है? सोन है। कौन है? सोन है। सोन नदी ध्यान रखना। सोन नदी प्रायद्वीपीय भारत से निकल जाती है, अमरकंटक पठार के क्षेत्र से निकल जाती है सोन नदी, और ये भी गंगा के अंदर मिल जाती है। आरा नाम की जगह है, दीनापुर आरा नाम की जगह है, वहां पे मिल जाती है। कौन सी? दीनापुर आरा। दीनापुर, दीनापुर आरा दोनों की दोनों जगह कहाँ है भाई? बिहार के अंदर है। इस जगह सोन नदी किसमें मिल जाती है भाई? गंगा में मिल जाती है, याद करिएगा। एक नदी इधर से और जाती है और इस नदी का नाम क्या है मेरे दोस्तों? दामोदर नदी है। कौन है? दामोदर नदी, जिसे पश्चिम बंगाल का शोक कहा जाता था। दामोदर नदी जिसे पश्चिम बंगाल का क्या कहा जाता था? शोक कहा जाता था। और दामोदर नदी किसमें जाके मिलती है? दामोदर नदी पर्ल हार्बर नाम की जगह है, वहां पे जाके मिलती है। किसमें मिलती है? पर्ल हार्बर नाम की जगह हुगली नदी में मिलती है। कौन सी नदी में मिलती है मेरे दोस्तों? हुगली नदी में मिलती है। यहाँ पे कौन सी नदी है? हुगली, ध्यान रखना। अब वो है तो बड़ी शुगली, है तो बड़ी हुगली, लेकिन वो जाती कहाँ है? ब्यूटी पार्लर, नाम क्या है? पर्ल हार्बर। वहां पे जाती कौन है? जिसके पास बहुत ज्यादा दाम है, क्योंकि नाम दाम से दामोदर है। जिसके पास दाम है उसका सबसे पहले काम है, क्योंकि आपको ये भी पता होगा दामोदर नदी पर भारत की पहली नदी घाटी परियोजना है। भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना, भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना, भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना मतलब नदी घाटी बहुउद्देशीय परियोजना जिसे आप कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? नदी घाटी बहुउद्देशीय परियोजना आप इसे कह सकते हैं। तो सबसे पहले बहुउद्देशीय का मतलब बहुत सारे जिनके उद्देश्य पूर्ति हो जाए उसे बहुउद्देशीय बोलते हैं। बहुउद्देशीय पूरे उद्देश्य किन को प्राप्त होते हैं? जिनके पास दाम है, क्योंकि नदी में दाम से दामोदर है। जिसके पास दाम है उसका सबसे ज्यादा नाम है, सबसे पहले उसका काम है। और ज्यादा ट्रैफिक हो जाए तो वहां पे ट्रैफिक जाम है। नदी यहाँ से दाम से दामोदर हो जाती है। दामोदर हुगली की सहायक है, गंगा की डायरेक्ट नहीं, उसकी एक शाखा की सहायक है। तो दाम है तो वो सुगली है, सुगली है तो भी उसके पास दाम है, और वो कहाँ जाती? ब्यूटी पार्लर। अभी कोरोना में तो ब्यूटी पार्लर बंद है भाई, तो कई दिक्कतों का सामना स्त्रियों को करना पड़ रहा है। तो इस प्रकार से गंगा नदी के बारे में आपको बहुत शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो में पूरी की पूरी महत्वपूर्ण जो जानकारी है मेरे दोस्तों वो तैयार हो जाती है। भारत की पूर्णतः भारत में बहने वाली सबसे बड़ी नदी है, 2525 किलोमीटर चार राज्यों में बहती है। कितने राज्यों में? अरे ये कितने राज्यों में बहती है आपको पता होगा। गंगा नदी चार राज्यों में बहती है, पता होना चाहिए जी। ये लो जी, गंगा नदी को निकालते हमें कोई देर नहीं लगती। गंगा है वहां पे मन चंगा है, क्योंकि पवित्र नदी भाई। देवप्रयाग में इसका नाम बनता है गंगा, क्योंकि भागीरथी, भागीरथी और अलकनंदा। राज्यों का ध्यान रखना, चार राज्यों में गंगा नदी बहती है, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और हो जाता मेरे दोस्तों पश्चिम बंगाल। कौन सा हो जाता? पश्चिम बंगाल। इन चार राज्यों में बहती है। सबसे न्यून कहां बहती है? सबसे न्यून उत्तराखंड के अंदर बहती है। सर्वाधिक कहां बहती है? सर्वाधिक कहां बहती है? वो यूपी में बहती है। आपको ये पता होगा, जब एक लड़की की शादी होती है तो जहां उसका शुरुआत जन्म होता है, जो जन्मभूमि होती है, वहां पे वो जीवन में कम ही रहती है, क्योंकि गंगा नदी है। हम यहाँ पे जो नदियां पढ़ रहे हैं, नदियां होती क्या? स्त्रीलिंग होती है, नदियां स्त्रीलिंग होती है। तो गंगा को आप एक लड़की माने, लड़की है तो ये अपने जहां इसका जन्म होता है, कौन से राज्य में होता है? उत्तराखंड में। तो जन्मभूमि पे कम रहेगी, ज्यादा कहाँ रहेगी? अपने ससुराल में रहेगी। ससुराल का अगला ही तो राज्य, भाई अगली जगह जहां जाती है वो ससुराल कौन है? उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में आपको दिख रहा है ना, गंगा नदी सबसे ज्यादा बहती है। इसके अलावा बिहार और पश्चिम बंगाल, बंगाल से बंगाल की खाड़ी में, बंगाल से बंगाल की खाड़ी में तीन नंबर राज्य कौन है? बिहार है। शब्द भी देखो, एक दो तीन, तीन ही शब्द है, तीन नंबर का राज्य होता है। तो चार नंबर राज्य कौन है? ये देखो, पेका मतलब कितना होता है? पेका मतलब चार है, पश्चिम बंगाल है। बंगाल से बंगाल की खाड़ी में है। ये कई अपनी छोटी छोटी नदियों को साथ लेके जाती है, जिनका लेवल छोटा है, जिनको बाहर जाने से डर लगता है कि यार बाहर जाने से पता नहीं क्या हो जाए, तो ये सबका कलेजा खोलने का काम कौन करता है? ये नदी दोस्तों गंगा नदी करता है। इसीलिए सब नदियों का काम करा देती है चंगा। वो भारत की सबसे महत्वपूर्ण और प्रमुख पवित्र नदी कौन है मेरे दोस्तों? गंगा। तो इस प्रकार से आप अच्छी जानकारी प्राप्त करते हैं।